पेज़ को डियरी स्टुडेंट्स कुश्चन नमबर 6 देखो आप सभी आपको पता है कि कलास 10 का NCRT मैथ हम पढ़ रहे हैं जिसमे एकसरसाइज 4.2 या अभ्यास 4.2 चल रहा है जिसमें का कुश्चन नमबर 6 आज हम पढ़ेंगे ध्यान से कुश्चन सुन लो आपके पास ब एक दिन में कुछ बरतनों का निर्माड करता है एक कुटीर उद्दोग एक दिन में कुछ बरतनों का निर्माड करता है एक बिशेश दिन ये देखा गया कि परतेक नग की निर्माड लागत उस दिन के निर्माड किये गए बरतनों की संख्या के दो गुने से के दो गुने से तीन अधिक थी यदि उस दिन की कुल निर्माड लागत नब्बे रूपे थी तो निर्मिद बरतनों की संख्या और परतेक नग की लागत ग्याद कीजिए सवाल मैंने बहुत रुक रुक के बोला है फिर भी नहीं लिख पायो न तो वीडियो को पीछे करके फिर से सुनो और सवाल को लिख लो आपकी किताब अगर है तो मिला लो किताब में मिल रहा है न तो बच्चा क्या करोगे बाबू द्यान दो बड़ाई प्यार सा सवाल है और खिर दो कितने बरतन बनाता है क्यान खुक कि अब करोगे सबसे पहले यह जब बार में लिख लिख में माना बरतनों की संख्या माना क्या लिखोगे बच्चा माना बरतनों की संख्या बराबर एक्स क्या लिखोगे माना बरतनों की संख्या बराबर एक्स ठीक है बरतनों की संख्या बराबर एक्स हमने बरतनों की संख्या मान लिया आगे कह रहा है कि एक बिसेश दिन ये देखा गया कि प्रतेक नग की जो निर्मा लुखो परते सिस्थ, न्मार लागत कर स्थ, यह दो स्थ दिन अधीक थी, मतलब ये तीन हो गया सवाल एक बार फिर से सुनो कहरा कि एक कुटे रुद्धोग एक दिन में कुछ बरतनों का निर्माड करता है एक विसेज दिन ये देखा गया कि उस दिन परतेक नग की निर्माड लागत एक विसेज दिन ये देखा गया लेकिन उसमें जो टोटल नग की निरमाड लागत थी उस दिन की वो 90 रुपए थी तो बच्चा लिख लो प्रफना अनुसार आपका सवाल आपके सामने आ गया है चलो प्रफना अनुसार प्रफना अनुसार क्या करोगे भाई देखो सिंपल सी बात है जितने बरतन है और जितनी परतेक बरतन की लागत है जैसे हम माल लेते हैं कि साथ बरतन है एक बरतन को बनाने में 5 रुपए लगता है एक बर्तन को बनाने में 5 रूपय लगता है तो कुल बर्तन बनाने में 35 रूपय खर्चा होता की नहीं सोचो बर्तन साथ है एक बर्तन के पीछे 5 रूपय लग रहा है तो टोटल बर्तन बनाने में 35 रूपय लगेंगे न बच्चा लगेंगे न यह हमें कैसे मिलेगा जब हम बरतनों की संख्या को उसकी लागत से गुड़ा कर दें तब ही मिलेगा न, तो उसी तरह से हमें बरतनों की संख्या x पता है इनकी निर्मार लागत 2x प्लस 3 पता है, तो प्रसन अनुसार हम क्या करेंगे x का multiple करेंगे 2x plus 3 में इसमें कह रहा है कि जो उस दिन की निर्मार लागत दी हो 90 रुपे दी है तो बराबर 90 रुपे कर देंगे हल कर लोगे बच्चा इनको तो यह हो जायागा मैं थोड़ा इधर side ज़्यादा हल करूँगा चूकि मुझे इधर side जगा बचानी है तो मैं इधर थोड़ा ज़्यादा लिखूँगा ठीक है हाँ यहाँ पे लिखो बच्चा x into 2x plus 3 equal 90 तो यह हो जायागा 2x का square plus 3x equal 90 final में आपका आजायागा 2x का square plus 3x minus 90 बराबर 0 अब यहाँ से आपको बहुत कुछ नजर आ रहा होगा वो क्या है मैं बिल्कुल बताने वाला हूँ इधर side तो मैंने काफी कुछ बोड़ छोड़ दिया है ठीक है कोई बात नहीं डॉन्ट वरी तो बच्चा लोग क्या करोगे बाबू अब बड़ा गड़ बड़ा लग रहा है चलो बताओ सोचो इसमें हम लोग आखिर कर क्या सकते है सोचो क्या कर सकते है गुड़ा करने पर 180 आए यहनि 298 और घटाने पर 3 आए सोचो गुड़ा करने पर 180 आए घटाने पर 3 आए इसको हम दो पार्ट में तोड़ेंगे, तो बच्चा हम लिख सकते हैं, इसको 2x square plus, हम 3 की जगा पे लिख सकते हैं, 15-12, 15-12 का गुड़ा कर लो, देख लो, देखो ये गुड़नखंड करना मैं पहले सिखा चुका हूँ, इनके factor कैसे करते हैं, ये नहीं हाता तो comment करना, comment करन मुझे नहीं हाता, बताया जाएगा, तो ये 2x square plus, 15x minus 12x minus 9090, इतना आपको समझ में आ रहा है, इसमें आप क्या करोगे, common ले लो, जल्दी जल्दी से common ले लो, तो बच्चा, इसमें common हो जाएगा, x, क्या common हो जाएगा, x, तो इसमें बचेगा, 2x plus 15 बचेगा, इसमें minus का, 6 common ले लोगे, तो 6 दूना बारा, 2x, और प्लस का ये 15 बचेगा, फाइनल में हम इधर साइड में हल कर देंगे, इसलिए मैंने जगा छोड़ा था, जिससे कि आपको कोई लफडा ना हो बई, कोई कमी ना हो जगा की, तो आप क्या करोगे, हल कर लो, करना क्या यार, ब 0 करते जाना, हमें x का मान निकालना है, दोनों में अलाग अलाग कर दे रहा हूं, यदि 2x plus 15 को बराबर 0 करेंगे, तो x का value minus 15 बचा दो आता, आता न, लेकिन अगर हम यदि x minus 6 बराबर 0 करें, यहां पर लिख लो, तो x का मान 6 आएगा, अब यह बरतनों की संक्या minus में तो यह बरतन थे, नहीं न, बरतन तो एक गिंती होती, एक पुल्ड संख्या आएगी, आएगी न, एक प्रकृतिक संख्या आएगी, तो यह मान हम लेंगे, प्लस वाला, माइनस वाला हम छोड़ देते हैं, ठीक है, अब तुम लिखोगे का बच्चा, अब यह लिखोगे, ला लिखोगे, प्लस थी, प्लस थी, इक वाला, मैं किया पूछा था, नीर्वेज बरतनों की संख्या और प्रतेग नघकी लागत, तता प्रतेग नघक की लागत, तु एक प्लस थी, इक्वल, 2 इंटू 6, प्लस 3, इक्वल, 2 छंग, 12, 3, 15, रूपया, बात समझ में आई न, इसको नीचे लिख देना, आता है परतेक, आता है, कुल बरतनों की संख्या, X बराबर 6, तथा परतेक नग की लागत, ये 2X पलस 3, इसमें X कमान रख करके हल कर लेना, मतलब 15 रूपय हो गया, इस तरह से अगर आप थोड़ा फ़ा दिमाग का परियोग करो बच्चा, तो अगर 6 रूपय एक बरतन की पीछे खर्चा हो रहा है, चे नहीं हो रहा, 15 रूपय हो रहा बच्चा, बरतन 6 बन रहे हैं, तो 15 रूपय हो ना, टोटल, नोट कर लो जल्दी से फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स सवाल की तरफ, वैसे आज का ये एक्सरसाइज खतम हो गया, 2X का स्कॉयर, सवाल लिखो जल्दी से मिश्टर परवीन कुमार, आदेश कुमार, कपिल कुमार, देबेंद्र, प्रियंका, अंकिता, सवाल लिखो पहला नंबर सवाल, फ़र्स्ट नंबर का फ़र्स्ट पार्ट है, एक्सरसाइज 4.3, 10th मैद, चलो, क्या कहता है बच्च ध्यान से लिखो, 2X का स्कॉयर माइनस, 7X प्लस 3 है, इसको हम बाद में लिखेंगे, पहले उपर का टाइटल लिख देते हैं, जिससे की बच्चे समझ पाएं कि इसमें क्या करना है, यदि निम्लिखित दुई घास समी करणों के मूलों का अस्तित हो, तो इन्हें पूर्ल वर्ग बनाने की बिधी से ज्याद कीजिए, यदि निम्लिखित दुई घास समी करणों के, यहाँ पर पहले ये चीज़ समझ लो, आप लोग नहीं तो बुक नहीं लिख लो, यदि निम्लिखित दुई घास समी करणों के मूलों का अस्तित तो है, बोल रहा है, कि यदि दुई घास समी करणों के, मूलों का अगर अस्तित तो है, तो इन्हें पूर्वर्ग बिधी से हल कीजिए, अगर अस्तित तो नहीं है, तो कोई बात नहीं, अस्तित तो है तो, ऐसा ही तो लिखा है ना, भाई ऐसा ही तो है ना, अस्तित तो हो तो पूर्वर्ग बिधी से हल कीजिए, यहां तक दिख रहा है ना, यह क्लियर है, हाँ, अध्यान दो, पूर्वर्ग बिधी से हल करिये, बहुत सिंपल सा तरीका है, पूर्वर्ग बिधी वाला, एकदम सिंपल है, बेरी आफ़ान है, देखो कैसे, इसमें का चार पार्ट दिया, बच्चे जिसमें का पहला पार्ट मैं आपके सामने परदर्सित कर रहा हूँ, पूर्वर्ग बिधी से इनको कैसे हाल करेंगे, अच्छा, ठीक है, अगर हम सिंपल वाला मिथेड याद करें, जैसे हम लोग पहले पढ़े थे, तो कैसे पढ़ते थे, भाई, दो का तीन में गुड़ा कर लो, दो त्याएं, छे, गुड़ा करने पर छे आए, जोड़ने पर साथ आए, और जोड़ने पर साथ आए, हो जाएगा ठीक है, ये क्या है, ये मिथेड मध्वपद को दो भाग में डिबाइट करके हल करना कहलाता है, तो कि गुड़ा करने पर जो जोड़ने पर आए, इसे मध्वपद को तोड़ना कहा जाता है, बिल्कुल रिसु जी, बिल्कुल वेले गुड़, दीपानसु का बोगी सही है लेकिन हमें यe इ instant यहां आज हुआ है यह में मिंदल्ब तो आज करना है विय क्या करना है लिखो इसमें नीयम देख साइड मी चाहिए लिखोंप लोग लोग यह आ इस्टयफ जो भी समझ लो साइड में मैं लिख देता हूँ जर साइड आप लोग नियम लिख लो सबसे पहले क्या करोगे यक्स इसक्वायर के गुडांक से दोनों पक्छों में भाग गुडांक से दोनों पक्छों में भाग करेंगे ये नियम है पहला दोनों पक्छों में भाग पूर्ल वर्ग विदी थोड़ा कठिन होता है लेकिन तीन नियम है अगर तीनों याद कर लोगे तीनों याद क्या समझ जाओगे एक दों आसान हो जाएगा तो चलो यक्स स्कॉयर का यहाँ पर गुडांक दो है नहीं समझ में आएगा तो बता देना तो बच्चा हम क्या करेंगे यक्स स्कॉयर का जो गुडांक है नि दो उससे हम सभी में भाग दे देंगे दोनों तरफ तो भाग देने का मतलब है कि जितने भी नंबर है सभी में हम उससे क्या करेंगे भाग दे देंगे अवंति का पटेल जी आरा समझ में ना समझ में आरा ना तो यह मैंने क्या किया एक सिस्कॉयर के गुडांग से भाग दे दिया यह पहला इस्टेप था पहला इस्टेप मैंने पूरा कर लिया दूसरा इस्टेप क्या कहता है दूसरा कहता है कि मध्यपध को दो बट दो से गुड़ा करें देखो दोसरा कहता है कि मध्यपध को दो बट से गुड़ा करें ध्यान से देखना पुर्वर्ग बनाने की यह तीन चार इस्टेप हैं तीन इस्टेप में आप बड़े आफानी से कर ले जाओगे एक दमीजी से मध्यपद यह है बच्चा ना यही है न तो यह देखो भाग होगा तो कट जाएगा माइनस यह मध्यपद है इसे हमें दो बटा दो से गुड़ा करना है यह से बन एक सपांटू और प्लस यह थ्री अपांटू यह जीरो हो जाएगा भाग जाएगा तो यह दो इस्टेप हो गए न एकदम आसान है न देखो समझने की कोशिस करोगे बहुत मजा आएगा ठीक है मिष्टा राओधेस क्या समस्या हो रही है आपको बताते जाना तुरंथ यह दो इस्टेप हो गया तीफरा इस्टेप में क्या करोगे बच्चा बहुत ही जी है इकदम आफान है तीफरा इस्टेप में क्या करना है मध्यपद में मध्यपद में मत करो इसको थोड़ा सा सू गुड़ा करोगे यह मद्यपद वाई यह सुरी हाँ हाँ ठीक है ओके ओके ऐसे नहीं लेकिन थोड़ा सा इसमें एक्सप्लेइन करो कि चलो मद्यपद के गुड़ांक को यानि मद्यपद का गुड़ांक गुड़े एक बटा दो कि यह करना है मद्यपद का गुड़ांक आप यहीं से देख लो साथ है न मद्यपद का गुड़ांक साथ है लेकिन यहां देखो जहां में करनलाइष्ट में तो साथ बटा दो हो गया है यहीं हमारा जो मद्रबाद का गुडांखा सेवन अपांटू है क्या बच्चा यहां पे सेवन अपांटू है इसे हमें एक बटा दो से गुडा करेंगे तथा तथा प्राप्त संख्या का वर्ग जोड़ देंगे और घटा देंगे ठीक है ध्यान देना का वर्ग जोड़ेंगे जोड़ेंगे और घटाएंगे ये तीन स्टेप अगर पालन कर लोगे तो आसानी से कर ले जाओगे कलाफ टेंथ के जो भी बच्चे एक्टिव हैं बड़े प्यार से कर लेंगे तीनी स्टेप फालो करना बच्चा पूर्ण वर्ग बिधि में सिर्फ तीन स्टेप पहला स्टेप एक्सि स्क्वाइर के बटा दो से गुड़ा करो तथा प्राप्त संख्या का वर्ग इसी में जोड़ दो घटा दो तो हम तीसरा इस्टेप पर चलते हैं दो मैंने कर लिए मद्दपद का गुड़ांक आप देखो अगर यहां पर सेबन एक्स अपान टू इसमें एक्स का गुड़ांक क्या है चलो फट से बताओ बच्चा सेबन एक्स अपान टू में एक्स का गुड़ांक क्या है बेटा देखो यहां पर यह सेबन एक्स अपान टू है ना इसमें अ कि हम stay in». यह का गु़ॉंग क्या है? seven upon two है. यहुं हम समझ गये कि इसका गुउरांग क्या है? seven upon two है. कहे रहां कि one upon two से गुळा कर दो, तो में उमने मैंने क्या का на two मिल्टिपल center कर दिया. अमन्ती क bets प्राप्त संख्या का वर्ग यानि साथ बटा चार का वर्ग सेवन अपानफोर का वर्ग इसमें जोड देंगे और घटा देंगे क्या करेंगे जोड़ देंगे और घटा देंगे तो चलिए साथ बटा चार हमें मिली है तो हम साथ बटा चार इसमें जोड़ेंगे और घटाएंगे कहां पर जोड़ेंगे पहले इसको गुड़ा कर लेंगे नीचे नीचे का गुड़ा करेंगे उपर का गुड़ा नहीं करे यहां पर ध्यान देना हर हर का गूड़ा कर लेना अन्स का नहीं करना तो बच्चा यह हो जायागा दो गुड़े 7 गुड़े यक्स और हर हर का गुड़ा कर लोगे बच्चा तो यह 4 हो जायगा जिसे आप से बन की नीचे देना बस अब इसी जो 7 आपान 4 मिला था ना उसका वर्ग यानि 7 बटा 4 का वर्ग जोड़ दो और माइनस 7 बटा 4 का वर्ग घटा दो ये ऐसा क्यों किया जाता है पूर्ग बनाने के लिए किया जाता है जिससे कि मान पे खुवी फरक ना फड़े इस ओज़ा फे घटा भी दिया जाता है और काम भी बन जाए लाश्ट में जो बच्चा है 3 फान टू उसको लिख के बराबर सुनना कर देंगे बस यही पूरा इस्टेप था बाबू यही पूरा इस्टेप था भाईया अब आप इसके हल कर लो आपका उत्तर आ जाएगा समझ में आ जल्दी से बताओ या स्यानो फटा फटा फट सभी बच्चे जल्दी से बता दो अब मैं यह नियम मिटाओंगा इसी क्वेशन को humming नियम मेंगे बढ़ोर यही चाहला है क्योंकि यह थोड़ा सा दिमाइब लगाना चाहते नहीं है बच्चे दिक्क्त की बात यह हां तो यहां पर सभी बच्चे नहीं होटेंगे आएंगे बहुत जूड़ेंगे देखेंगे दू-4 सिकन भाग जाएंग एक आदो म पड़ेगा भागने से काम नहीं बने कि हम यहां नहीं पड़ेंगे छोड़ देंगे नहीं फेल हो जाओगे लेग चलो इसको हको कर futur करके इसका नसरा बताएगा किया इक सक मान निकालना है कोई भी बता सकता है जो भी बच्चा ट्राई करें मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ जिससे अच्छा दिखे चलो आगे बने अब इनको सब को समेट के उपर ले जाएंगे यहां पर हम लोग हल करेंगे इनको अच्छे से ढंक से अल करेंगे यह लो जगा बन गई बहुत अच्छा मैदान है आब एक चीज आप धेंदो जिन बच्चों को याद वह नहीं याद है वह भी ध्यान देंगे यहां पर मैं लिख सकता हूं फार्मूला चलŁ ऍकीव एकर दिखा वही फर्मूला अगर यहां पर अपनाओ तो देखो आ रहा की नहीं अगर हम A की जगा पर यक्स माने और B की जगा पर सेवन अपान 4 माने तो देखो आ रहा की नहीं आ रहा है बोलिए 84 बताईए 7 अफान 4 को हमने B माना है एकस को A माना है तो देखो फर्मूला क्या बनता है ये देखो A का स्कॉयर मतलब X का स्कॉयर हो रहा है माइनस 2 का 2 और यहाँ पर B पहले है A बाद में है तो चाहे A पहले करो या B पहले करो कोई फरक नहीं पड़ता है क्योंकि गुड़ा में अगर 3 में 2 का करोगे या 2 में 3 का तो वही आता है तो देखो ये गुड़े 2 इंटू A गुड़े B बन रहा है और प्लस देखो ये B का स्कॉयर है बोलो फर्मूला बन रहा है ना सूरज बर्मा बन रहा है ना बन रहा ना बच्चा तो ये फर्मूला आपका बन रहा है क्या बन रहा है ए प्लस B का होली स्कॉयर का सूत्र बन रहा है किसके साथ में बन रहा बच्चा ध्यान दो प्लस न बन रहा है कि माइनस बन रहा है माइनस वाला बन रहा है याद रखना प्लस वाला नहीं बन रहा है फर्मूला कौन सा बनेगा भाईया माइनस वाला बनेगा बाबू माइनस वाला बनेगा निगेटिव वाला यानि हम ये इसको लेकर के हम सूत्र बनाएंगे माइनस वाले को और ये छोड़ देंगे या फिर हम यहाँ एक काम कर सकते हैं जहां पर मैंने पहले जोड़ा है ना चुक्कि यह माइनस है तो पहले घटा लो बाद में जोड़ दो तो ज्यादा इजी हो जाएगा आपके देखने में आईसे भी कर लो जैसे मैंने किया तब भी कोई गलत नहीं है लेकिन इससे समझने में आपको थोड़ा सा हेरफेरी हो जाएगी ठीक है तो इसमें इसका वर्ग पहले हम घटा लेते हैं फिर जोड़ देंगे जिससे की फार्मूला बनाने में थोड़ा सा आपको आसानी हो नियम में मैंने यही तो लिखा था ना कि उसका वर्ग जोड़ेंगे और घटाएंगे तो चाहे पहले जोड़ दो बाद में घटा दो या पहले घटा दो बाद में जोड़ दो कोई फरक ने पड़ता कि तो इस तरह से आपका यह इतना मिलके सुत्र बन जाएगा बच्चा इतना मिलके क्या बन जाएगा यह यह बन जाएगा मैनस अनわか यह सूत्र बन गए आपका इतना फिर यह बच रहा है बच्चा छोटा वाला सा अब इसको हल कर लो सात का वर्ग 49 यह 16 यह हो जाएगा 49 बटा 16 और यह प्लस 3 बटा 2 आया ना समझ में आगे का इस टेप तो तुम लोग करी ले जाओगे कर ले जाओगे ना बच्चा कर ले जाओगे ना इसमें तो कोई लफड़ा नहीं है किसी को कर ले जाओगे ना लेकिन आप एक बात यहां पर ध्यान दो आप लोग जो हम लोगों ने कुछ किया है उससे ध्यान दो एक बात ध्यान दो अच्छा मुझे यह बताओ इसको जो मैंने माइनस वाला पहले कर लिया प्लस वाला बाद में कर दिया ऐसा करके बिल्कुल सही नहीं किया ना हां ऐसा करने से कोई मतलब नहीं देखो थोड़ा सामने सोचा कि यह सही हो जाएगा क्योंकि फार्मूला में तो a b plus होता है बी होता है न बच्चा एभी प्लस होता है बी भी प्लस होता है न तो इसे आप प्लफ ही रहने दो तो ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि आगे चलके आपका पलट जाएगा नहीं तो क्योंकि माइनस का तो कोई सूत्र होता ही नहीं है एक बात ध्यान दो अगर हम इसे ऐसे लि माइनस मइनस माइनस नहीं माइनस वाले में क्या होता ना इस इसका तो कोई सूतर होता ही नहीं तो यह इतना बन जाएगा यह माैनस में बचेगा तो भ alone आपका यह कितना बचेगा माइनस में बस यह माइनस हो गया इतना आगे बढ़ो बड़े प्यार से समझोगे तो समझ में आएगा मिश्टर सूरज बर्मा मैं दुबारा बता दूँगा लेकिन अभी पहले समझो सूरज कुमार परेशान मत अब देखो बता देना बच्छा ठीक है देखो माइनस वाले सूथ्र में माइनस टू एबी होता है बागी भी प्लस होता है तो इस वजबाइनस देखो है आपर माइनस तो है ना तो 2A तो होली स्क्वार ऐसे रहेगा यह आपके उधर जाएंगे तो यह प्लस फोर्टी नाइन अपांटू हो जाएगा माइनस त्री अपांटू हो जाएगा यह 16 है बच्चा अब इनको हाल कर लो फट फट अच्छा एक बात बता तुम लोग 16 और दो का से रहने तो तब तक यह माइनस अपांट फोर का होली स्क्वायर इनका ल्सीम 16 होगा बिल्कुल 16 होगा ल्सीम सोला होगा अवंति का पटेल आपको लाफन ही आता है रिसुसानी का बिल्कुल सही है सोला को सोला से भाग करोगे तो एक आएगा उन्चास में गुड़ा कर दो म इनको ल्सीम नहीं आता हो सीख लें ठीक है कोई बड़ी बात नहीं ल्सीम करना आना चाहिए इस तरह से आप इसी हल कर लोगे चुटकी भर में लग जाएगा ये एक सिकेंड के अंदर आपके पास आजाएगा दोड के यह यक्स माइनस वन अफान फोर यह होल स्क्वायर क तो क्या करोगे तुम लोग एक लाइन और लिखोगे नीचे लिखोगे दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर ये दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर नीचे एक लाइन और लिख लेना आप लोग लिखना दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर उसके बाद इसको बना लेना एक बटाचार नहीं साथ बटाचार है बच्चा कहां पे भाईया हाँ ठीक ठीक OFेरी गुड्य जी बिल्कुल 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 मिश्टर एपा characterized very good चलिए ठीक है ये क्या है सेवा है spaghettiота कोई बात नहीं अभी वहां तक हम लोग नहीं पहुंचे हैं थीक है बहुत बहुत थैंक्यू कुल मिलाके सुत्र इसी के सहरे बन रहा है बस इतना समझना है जब इसको खोलोगे तो यक्स-7 अफान-4 आएगा इक्वल फाइप आजाएगा 25 का वर्गमूल 16 का फोर आजाएगा हल कर लोगे बच्चा तो यक्स बराबर कितना आएगा पांच बटा यह चार और धन-7 बटा चार आगे नीचे दिख रहा है कि नहीं बता दो पहले मुझे यह नीचे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा होगा मुझे लग रहा है तो मैं इसको उपर लिख देता हूँ यहां से नीचे नहीं लिखूंगा जाने दो यहां फे नीचे नहीं लिखूंगा जहां तक दिख रहा ठीक है इसके आगे हम मान निकाल लेंगे तीसरा पक्ष चलो फटा फट तो क्या करोग यक्स इक्वल 12 अपान 4 आएगा मतलब 3 आएगा एक्स कमान क्या आएगा बच्चा यक्स कमान 3 आएगा बोलो 3 आएगा की नहीं अरे यारे एक लाई ना और कर लो 7-5-12 हो जाएगा बटा 4 हो जाएगा यक्स कमान 3 आएगा लेकिन सिर्फ एक इमान नहीं आएगा क्यों क्यों कि यह समीकरण जो दिया गया था दूइघाद समीकरण था दूइघाद समीकरण के हमेशा दो मूल होते हैं कितने होते हैं बैटा दो मूल होते हैं वच्चा तो इसमें एक ही मूल तो होगा नहीं इसके दो मूल होंगे तो दूसर का मूल कहा गया मिश्टर कपिल कुमार दूस माइनस दोनों में आया था तो यहां पर हमने प्लस मान लेकर के हल किया है क्या किया है प्लस वाला मान लेकर हल किया है आप अगर ध्यान दो तो मैंने प्लस वाला फाइब पान फोर यूच किया ना यहां पर ब्रेकर्ट में चाहे आगे लिख लो दिख रहा है ना नहीं दिख यहां पे लिख लो पर्लेकर्टमे, प्लस चिन्स लेने पर, यह ले सप्सम्स दिए बन, term, ले तरह एस्ट मीश्च आ एक रहा हूं, नीचे फिर से मार्म Кोरोगे, मायमने फ्लस के फाई दो पान फोर और लुत टो पान फार, यह मीशिक दो सबसम। माइनस चिन लेने पर इस तरह से आपके यक्स के दो मूल आ जाएंगे कौन-कौन एक बटा दो आ जाएगा और एक तीन आ जाएगा समझ में आ गया ना यह थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा कुश्चन थोड़ा सब्भी हो जाएगा बाबू लेकिन बड़ा इजी है ठीक ना नहीं समझ में आ तो बता दो मैं फिर से इसे समझा दूँगा एक तरप से अच्छे से चलो आया ना समझ में मिच्टर बंसी जी आ गया ना भई बंसी रोलेयान रोलेयान नहीं इनका नाम बड़ा खतरनाक है बस मैं बंसी बोलूँगा चलो आ गया ना सभी को समझ में जल्दी से फट से सभी बच्चे इस सेशन को लाइक कर दो तूरंत देर मत करो हो गया ना इतना चलिए एक बार मैं इसको फिर से समझा देता हूँ जो बच्चे अभी जुड़े हैं उनको जिससे की समझ में आ जाए थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगाना इसमें जैसे मिश्टर कपिल कुमार प्रियंका अंकिताज सूराज दिपान्सू और कौन है नेहा परजापती कुछ बच्चे पहले फिजुड़े थे उनको समझ में आ गया होगा जो बच्चे अभी अभी जुड़े हैं वो ध्यान दे ठीक है अब ध्यान देजिए इसमें बच्चा तीन स्टेप फालो करना होता है कौन कौन सा तीन स्टेप फालो करना होता है पहला स्टेप में जो यक्सी स्कॉयर का गुडांक होता है उससे दोनों पक्छों में भाग क कर दिया था दोनों पक्ष में यह मैंने किया दूसरा इस्टेप में क्या करते हैं बच्चा सिकेंड इस्टेप में करते हैं बेटा कि क्या करते हैं मद्ध पद को दो बटा दो से गुड़ा करते हैं तो यह मद्ध पद सेबन एकस अपान टू था इसको मैंने टू अपान टू से multiple कर दिया बाकी कुछ नहीं किया दूफराइफ टा था तीफराइफ थोड़ा सा बड़ा हो जाता है नीचे आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा दू नीचे तीफराइफ टेफ में क्या करते है भाईया कि जो मदपद का गुड़ाँख होता है मदपद में जो एक परकार से कहें तो जो चर का गुड़ाँख होता है जैसे इसमें सेबन अपान टू है उसको वन अपान टू से गुड़ा करते हैं यानि एक बटा दो से गुड़ा करते ह और एक बटा दो से गुड़ा करने के बाद क्या करते हैं जो मिलता है उसका वर्ग इसमें जोड़ देते हैं और घटा देते हैं फिर जो यह नंबर लिखा होता है आचारपद उसे लाइस्ट में वैसे लिख देते हैं बस यही मुश्किल वाला था तीफरा इस्टेप बाकी स अब आगे देखो कैसे यहां पर मैंने क्या किया आप अगर यहां एक चीज ध्यान दो तो आपका यह फार्मूला बन रहा है क्या बन रहा बच्चा एका स्कॉयर माइनस टू ए बी और धन बी का स्कॉयर बन रहा है ना तो हमने इसको सुत्र बना दिया था ए माइनस बी का होल स्कॉयर यानि ए माइनस बी का होल स्कॉयर यह बन गया और यह माइनस का देखो साथ बटा चार यह प्लस वाला तो यूज हो गया सुत्र में जहां तक मैंने लाइन खीचा है यह तो सुत्र में यूज हो गया लेकिन जो यह माइनस का साथ बटा चार था बच्छा ये माइनस का सेवन अफान फोर बच रहा था तो साथ का वर्ग करोगे, स्क्वायर करोगे, 49 होगा फोर का स्क्वायर करोगे तो 16 होगा इस तरह से आपका ये 49 बटा 16 हो गया और ये 3 बटा 2 जैसे था इसको मैंने वह ऐसे लिख दिया इज़त के साथ कुछ कोई कुछ नहीं किया इसमें अगला लाइन में मैंने इसको ऐसे लिख लिया इसमें 16 और 2 काल्सियम लिया तो क्या होगा आपको पता है क्या होता है और एक मिनिट रुख जाओ थोड़ा अफा देखो यह सभी बराबर की इस पार है इस पार है इनको मजदार के उस पार भेजेंगे तो 49 उधर जायेगा तो यह जो माइनस में है यह उन्चास बटा 16 प्लस में हो जाएगा तीन बटा दो इधर प्लस में है उदर जाएगा यह म उसके बाद क्या किया मैंने यह थोड़ा इसके खोपड़ी पे लग रहा है इसलिए इसको थोड़ा डाउन कर दो यह हुआ हल कर लिया बस बागी कुछ नहीं करना यार इसको हल कर लिया यह देखो 25 अ सूरा यह था इसका वर्ग ता दोनों पक्छ का वर्गमूल कर दिया इसम अगर किसी समान संख्या का अगर हम और्ग मूल के रहें जिस पर पहले से वर्ग लगा हो तो उसका उत्तर वही मूल संख्या होती है आधफर हैं यृघ तरह से यह से एक्स माइनस से बनाफान फोर का जो वर्ग है वो करने के बाद एक्स माइनस से बनाफान फोर आ गया उसके बाद क्या किया मैंने 25 बटा 16 का वर्गमूल करोगे आपको पता बच्चा 25 का वर्गमूल 5 आता है 16 का वर्गमूल 4 आता है यह सब को पता है तो वर्ग ले लिया फाइप एपान फोर को एक बार प्लस में उच किया तो यह एक से कोल फाइप पान फोर प्लस सेवन अपान फोर हो गया फिर यहां से हल किया तो तीन आया एक बार एक्स कमान माइनस में ले लिया क्या ले लिया माइनस में ले लिया तो जब माइनस में ले लिया तो फाइबान फोर प्लस सेवन अपन फोर इसको हल कर लिया तो एक बटा दो आया इस तरह से इस दुई घास समी करण के पूर्ण वर्ग विदी से हमने दो मूल सफलता पूरवक निकाल लिए जिन छत्रों को लिखना फटा फट लिखलो गरिमा तिर पाठी जी गुड मॉनिंग लेकिन आप काफी देर से जुड़ी है इसलिए हो सकता है आपको चीजें समझ में ना आई इसलिए आप टाइम से जुड़ी है और फीक ही चलिए अब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं इस कारवां को ले करके सभी बच्चे समझ गए वह दीपांसुची और हौम और काह को क्लास बंद करने के आई करते हो और Hey एक सवाल और कर लो किलियर हो ज्यांवन मैं तुम लोग चलो कमाल के बच्चों बगवान तुमको बनाए कहां हम इस बात को सोच के पज़ता रहे कले से तुमको मैंने चार-पांच बार बताया आठ बार बताया कि बच्चा हो बेटा हो तुम कहीं चले जाओ दुनिया से दूर जहां पे तुमको ट्रिक वाले मिल जाए बहुत अच्छे स बताया समझाया था कल कई बार प्यार से कि पीवियर स्टडी 2.0 चैनल पर कलाश चलेगी ट्रिक वाला 15 अक्टूबर से सुबह साथ बज़े देखना वहां पे तुम कूप ट्रिक पढ़ना वहां पे मैं बेसिक पढ़ाऊंगा ही नहीं लेकिन तुम्हें अगर समझ में आय लिख रहे थे कमेंट एक लिख लिए थे उसको पेश्ट कर दे रहे थे बार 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 जल्दी जल्दी से तो चलो सीकेंड नमबर पार्ट लिखो जल्दी से सभी बच्चे कच्छा दस की मैं था पढ़ रहे एक सरफाइज 4.3 है अब ध्याज 4.3 है जल्दी से लिख सभी बच्चे लिख लो फटाफट ठीक है जल्दी फर लिख लो 4.3 विश्टन नमबर फार्स्ट का से केंड पार्ट चलो second part लिखो second part लिखो second part लिखो second part क्या कहता है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आप लोग शाफ लोग फटाफट शाफने में तो तेज हो ना देखो नहीं 5 का second नहीं है first का second है first का second part है 2x का square plus x question है 2x का square plus x minus का 4 equal 0 अगर इसको हम simple way में हल करें तो कर सकते हैं कि नहीं सोचो मद्य पद को तोड़ करके गुड़ा करने पर 8 है घटाने पर एक आए है कोई गिंती गुड़ा करने पर 8 आजाए घटाने पर एक आजाए हमें तो नहीं लगता कोई गिंती है नहीं आएगा न तो इसको हम poor work method से करेंगे बच्चा एक बार poor work method एक बार फिर से सुन लो जो नए चात्र जुड़े हैं मैं फिर से बता रहा हूं आसिस पांडे कपिल कुमार सुरज कुमार गरिमा तिर पाठी जी पहले तो गरिमा जी आप यह बताए कि आप 10 में या फिर किसी और क्लास में क्योंकि आप अभी अभी जुड़ रहें अगर 10 में तो आपके लिए थोड़ा सा मुस्किल था अभी तक लेकिन अब नहीं है क् इसमें वही रूल फिर से बता रहा हूं पूरा पहला रूल है इसमें यक्स स्क्वायर के गुडांक से दोनों पक्छों में दोनों पक्छों में भाग ध्यान से देखो X2 के गुडांग से दोनों पक्षों में भाग करना है तो भईया यहां पर X2 का गुडांग बताओ आप सभी मुझे जल्दी से बताओ X2 का गुडांग क्या है देखो हमें पता है कि 2 है न तो हम जादना पूछते हुए पहले x square के गुड़ांग से दोनों पक्षों में भाग कर देंगे यह 0 था तो सभी में 2 से भाग कर देंगे सब में किसी को नहीं छोड़ेंगे एक परकार का अब क्या हो जाएगा बच्चा यहाँ पे ध्यान दो आप लोग यह कट जाएगा इसे एरो लगा के साल्म करते चलो तो यह x का square प्लस यह x अपान 2 माइनस यह कटेगा तो 2 आएगा इक्वल यह 0 आएगा इतना समझ में आ रहा है चलो ठीक है दी पांसुजी बिल्कुल दी सुजी आपको भी सही है बच्चा दूसरा step क्या है second step कहता है मद्य पद को मद्य पद को 2 बटा 2 से गुड़ा करिए चलो यह भी एक चाम पूरी कर देते हैं मद्य पद को 2 बटा 2 से गुड़ा कर देते हैं तो यह x square हो जाएगा धन मद्य पद यह है x अपान 2 है इसे हम 2 अपान 2 से मल्टीपल कर देंगे बच्चा ये लो ये लो मैंने क्या किया गुड़ा कर दिया मद्य पद को किस से कर दिया दो बटा 2 से गुड़ा कर दिया इतना समझ में आ गया ना अनंत पांडे समझ में आया तो मेड़क बन के वैठे हो भी ज़िए चलो यह दो involved हो गए तीसरा इस्टाप थोड़ा ध्यान से समझना क्योंकि तीसरा इस्टाप थोड़ास आपके लिए टपपढ पड़ सकता है बड़े प्यार से सुनना 302 जा मध्य, पद का गुड़ा seizure गुड़ा uit मद्य, पद, का गुड़ान यह तीफरा इस्टेफ है एक बटा दो करके क्या करेंगे ताथा प्राप्त संख्या का वर्ग जोड़ेंगे और घटाएंगे जोड़ेंगे और घटाएंगे यही चीज तो तुमको समझना था ठीक है थाड़ वाला यह बताओ कि इसमें मद्यपद का गुडांग क्या है मद्यपद का गुडांग हमें पता है बच्चा कि अगर हम यक्स अपान टू में आप से पूँछें कि इसमें गुडांग क्या है तो आप बड़े प्यार से कर लोगे कर लोगे ना भाया इसमें अगर यक्स का गुडांग पूँछें तो वन अपान टू है क्या है वन अपान जाएगा नीचे दिख रहा है ना तो हम क्या करेंगे एक बटा चार का उवर्ग इसमें जोड़ देंगे और घटा देंगे इसको अभी ऐसे लिखते हो इसमें कुछ नहीं करेंगे एक बटा चार का वर्ग इसमें हम जोड़ देंगे मान फे कोई फरक ना फड़े इसलिए इसको ऐसे इसमें से घटा भी देंगे माइनस को दो एककोल सुन्ने कर देंगे बस यही करना था इसको हल कर लो आपका मान आ जायेगा अब हलक ऐसे करते हैं थोड़ा सा आपको सोचना इसके बारे में बस ज्यादा कुछ नहीं करना है चलो बेरी सिंपल साय कर लो बच्चा फटा फट हम लोग जानते हैं सूत्र जानते हैं आप लोग भी जानते हो अब मैं यह रूल मिटा दे रहा हूं जिन बच्चों ने रूल नहीं देखा मैंने दो पार्ट करवाए दोनों में लिखवाए थे आप लोग पीछे वीडियो कर लो और समझ लो यह थोड़ाफा टॉप है यह टॉपिक थोड़ाफा कटिन पढ़ सकता है मिस्टर कपिल कु कोशिस करोंगे तो आजाएगा और हर रोज मैं आप लोग का नाम भी नहीं बोलता हूं आप देखते होंगे सिर्फ पढ़ा देता हूं बस तो फिर इस उम्मीद में नहीं रहा करो हर दिन कि मैं आपका नाम बोलूंगा ठीक है इस कारण से आप डेली इमानदारी से पढ़ करने के लिए नहीं हमें पता है का पता है नीचे दिख रहा है मैं एक लाइन और लिख दूँ चलो नीचे मैं क्या लिख रहा हूं सुन लो एक्स का स्कॉयर प्लस हम नीचे नीचे का गुड़ा करेंगे उपर गुड़ा नहीं करेंगे तो यह हो जायाएगा बच्चा यह आपान 4 ठीक है और प्लस 1 अपान 4 का whole square माइनस 1 अपान 4 का whole square माइनस का 2 equal 0 निचे दिख रहा है ना जहां मैंने लिखा है पूरा दिख रहा होगा अब अगर आप देखो तो A का ही square धन 2AB बन रहा है ना क्या बन रहा है 2AB बन रहा कि नहीं लेकिन आप लोग कहोगे इसमें यक्स कहां है इसमें यक्स है बच्चा इसमें यक्स अपान 4 में आपको नहीं दिख रहा होगा इसमें 2 पद है क्या क्या है यक्स अपान 4 में 2 पद है इसे तुम यक्स इंटू 1 अपान 4 लिख सकते हो कि नहीं बोलो लिख सकते हो ना लिख सकते हो ना तो अगर इसे तुम इसको ऐसा लिख सकते हो ना बच्चा तो यक्स जो है इसमें ए है और वन अपान फोर क्या है बी है बात समझ में आई ना यक्स ए है और वन अपान फोर क्या है बी है तो इस तरह से आप इसे कह सकते हो टू और यह अबी यक्स क्या है haven फिला तो यहां का फर्मूला बन जायगा कितनी की जगव फें कि यापका इतना की जग़ा फे सुत्रबन जायेगा बच्चा यापका सुत्रबन जायँ ते सुत्र में क्या नेगा देखो dot Marri by a यक्षब प्लस वनफ-फन-4 का होली स्क्वायर है ना कितना ही जी आसीस यादो जी आरा समझ में पूजा कुमारी अभी अभी आप आ रहे हो बड़े जल्दी आ रहे हो यह वन अपान सिक्स्टीन हो जाएगा भाई यह एक बटा चार कवर्ग सोला और एक कवर्ग एक और माइनस का दो एक कॉल का जीरो हल कर लो इतना तो कर लोगे सब बच्चे कर लोगे इतना लेकिन यहां पर कुछ गड़बड है तो बता दे ना कुछ गड़बड नहीं है ना चलो फिर यहां पर arrow लगा लो यहां पर arrow यक्स प्लस 1 अपान 4 का whole square equal इन सब को उधर भेज दो तो यह 1 अपान 16 प्लस हो जाएगा उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 1 अपान 16 प्लस हो जाएगा और प्लस का 2 equal 0 जीरो कहा लगाओगे बच्चा बस हो गया हमने क्या किया पक्चांतर कर दिया जो भी अचारपद थे अब इनको इधर है हल कर लो जटक पटक के तो यह यक्स प्लस 1 अपान 4 का whole square equal 1 एक कम 1 16 दुना 32 से 33 बटा 16 आएगा आप सब को पता यहीं आएगा ना यहीं आएगा ना नीचे लिखोंगे दोनोपक्चों का सवर्गमोन करने पर लिख लिए और उसको लिखने के बाद क्या करोगे यह लिख लेना ऐसे आप लोग इसे दो बार करोगे याद रहे यह आए दो बार कर ओद कर दिया मैंने तो इसी पर टोपी पहिना दिया लगा दिया लेकिन तुम लोगा करोम जिसको इसे रहने दोगे नेचे लिखोगे दोनों पक्षों का जिश्यक्त करने पर और फिर ये चीज़ नीचे लिखोगे इसको खराब नहीं करोगे काप्री में कि इस तरह से करोगे अगर आप लोग तो आपको समझ में आ गया होगा यह आंसर आ गया है मैं साइड में इसे हाल करके दिखा देता हूं कम्पलीट करके इधरे साइड में देख लो आप लोग के स्ञोगों कि यहां पर देखो वर्गमुल करोगे बच्चा एक स्फ्लस वजुनपAR आएगा कि यह प्लस माइनश देख नहीं कि सोला का हो जाएगा ताहिए कवर इस तरह से इतना अजायगा एक बार प्लस वाला ले लो एक माइनस वाला ले लो तो बच्चा क्या करेंगे एक बार हम प्लस वाला मान लेंगे तो यह एक्स इक्वल अंडर रूट 33 बटा 4 यह उधर जायेगा माइनस 1 अपान 4 नीचे दिख नहीं रहा होगा न आगे हल कर देता हैं अंडर रूट 33 माइनस 1 अपान 4 यह एक्स का एक वैलू हो जायेगा बता देना नीचे नहीं दिखेगा तो यह दिख रहा की नहीं नहीं दिखेगा तो बता देना मैं नीचे दिखा दूगा अंडर रूट 33 माइनस 1 अपान 4 ठीक है दिख रहा की नहीं बेश्टर कपिल कुमार दीपान्सू अनंत पूजा नेहा और कोने भाई अनंत तुमको नहीं दिख रहा है वैसे भी तुमारी आंके थोड़ा छोटी है चलो मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ यह लो अब तो दिख गया और क्या देखोगे चलो ठीक है ना दिख रहा है ना तो यह हो गया एक्स का एकमान ब्रेकट में लिख लेना प्लस चिनल लेने पर इधर फाइड लिख लो इधर साइड लिख लो याक्स इक्वल माइनस का अंडर रूट 33 एपान 4 माइनस लगा के लिखना यहां पर लिखोगे माइनस चिनल लेने पर 22 का वर्गमूल किया तो प्लस माइनस दोनों में आया है तो माइनस चिनल अगर लोगे तो यह तो ऐसे ही रहेगा इस तरह से आपका जो यक्स का बैलू आयागा बच्चा माइनस का अंडरूट 33 माइनस का 1 अपान 4 यानि आपके दो मूल आ गए समी करण के कितने आ गए बच्चा वो कौन-कौन से आ गए वो जो आये हैं आपको खुदी दिख रहे दिख रहे न एक्स का एक मूल आया है अंडरूट 33 माइनस 1 अपान 4 दूसरा मूल आया है माइनस अंडरूट 33 माइनस 1 अपान 4 ये एक्स के दो मूल है ये आपका थाक अच्छा थास की NCRT मैथिक्सराइज 4.3 का सवाल नंबर 1 का 2nd and 1st part इस तरह के इसमें दो पार्ट और हैं जिसको आप खुद से करोगे तो मिलते हैं फिर आज कने इतना ही अगर आपके मन में कुई सवाल है तो आप कमेंट करके बता देना मैं यह सवाल मिटा दे रहा हूँ या फिर आप उपर देखो तो नंबर दीकरा भईया ठीक है ये लिख लो यहाँ पे मैं लिखदेता हूँ जो छात्र पूरा complete course अच्छे से पढ़ना चाहते हैं वो चैनल को subscribe कर लें और bell icon आन करके रखें और अपना नाम, class का नाम अपने सहर का नाम इस WhatsApp नमबर पर भेजें और वो free की सारी class देख सकते हैं उनको WhatsApp के group में जोड़ दिये जाएगा नमबर मैंने लिख दिया है ठीक है तो बंद करें किसी के मन में कोई सवाल है तो बोल दो कपिल कुमार, पंकच, मदेशिया पूजा कुमारी सुधानसु अंजली मनीशा आगे सभी को समझ में बहुत से चातरों के कमेंट हमें नहीं दिख रहे हैं क्योंकि कमेंट तो धेर सारे बच्चों के आ रहे हैं सभी का तो हम पढ़ भी नहीं पाते हैं लेकिन जिनके पहले आते हैं उनका नाम हम बोल देते हैं तो फिर चलते हैं आज के लिए इतना धन्यवाद आपसे एक बिनमरनी बेदन है कि आप इस कलास को खूब सेयर करिए जादा फिर जादा फिर करिए आपके साथ जो भी बच्चे पढ़ते हैं उनके नमबर पे उनके ममी पापा की नमबर पे उनके भाईया दीदी के नमबर पे वाटसाप का इसका जो लिंक है ना वीडियो का वाटसाप पे भेज दो गुरूप में भेज दो फेस्बूक ए इंस्टा जहां पर जो भी करते हो सब भेज दो और जगा जादा बच्चे आएंगे और अच्छी कलास चलेगी और अच्छे से पढ़ाएंगे और बड़ी कलास चलेगी और रेगुलर चलेगी तो बच्चे जादा फे जादा जोड़ो आप लोग ठीक ना हाँ तो इतना करना मिलते हैं फिर अगर